सुश्मा जी स्वागत है आपका नमस्कार मैं जी नमस्कार आप कहां से बात कर रही है मैं मैं हरया नाम बाला से बात कर रही है जी मैं आपका सवाल हंजी मैं सर को नमस्कार मेरा सुश्मा जी स्वागत है हमारे प्रोगाम में हंजी सर सर परसों फोन किया था मैंने आपको बेटी के बारे में सर हंजी तो वो लाजवन्ती के भी बताये थे सर आपने वो देरी हूं मैं इसे तो हलका सा मतलब फरत लगा है सर मैंने फोन इसलिए किया है भी आप उसके लिए दुआ करो आपकी दुआ बहुत लगती है जी बहुत बहुत धन्यवाद और फाइदा भी शुरू हो गया सुश्मा जी दो दिन में आपको फाइदा भी शुरू हो गया भगवान की आप पर बहुत महरवानी है और जिन पर भगवान की महरवानी होती है वो लोग इसलाइक होते हैं कि उनसे दुआ के लिए कहा जाए तो मैं आपसे प्रातना करता हूं कि मेरे लिए बागवान से प्रातना करें कि मैं आपकी सेवा और ज्यादा कर सकूं बलाल आपने मुझे से कहा है तो देखिए मेरे प्रोगाम में या मुझे में और दूसरे लोगों में यही फर्क है कि आप मुझे दूआ के लिए कहें या न कहें मैं आप लोगों के लिए अपने यानि मश्वरी के साथ दूआ भी खामशी से करता हूँ और रोज करता हूँ कि यह भगवान मेरे साथ जो वीवर चुड़े हुए है अगर तुझे मेरी लाज रखनी है तो मेरे बताय हुए मश्वरे में उनको फाइदा लिखते हैं उनको हुक्म दे दे उन दौाओं को उन मश्वरों को के उन मरीज़ों को फाइदा दे दे शायद इसी का असर हो और मैं विशेश दौा भी करूँगा कि आपकी बच्चे को फाइदा हो जाए दिल्ली से हैं लाजवन्ती जी स्वागत है आपका हालो लाजवन्ती जी आपको मेरी अवाज मिल पा रही है अग्धी नमस्कार जी नमस्कार मैम आपका तो नमस्कार गरूजी ए आपका तो नाम लाजवन्ती जी दवाव वाला नाम है पहले भी शायद बात हुई आपसे हाँ जी हाँ जी मेरे दो बार बात हो चुकी आपसे कोई प्रोगार्म ऐसा नहीं कि मैं आपका नाम न लेता हूँ हाँ पहले बिरे नाम आपने कर दो लिया था नाम लिया था हूँ हाँ तो और बहुत बहुत नमस्कार आपको आपके चर्णो में कोटी-कोटी नमन बिरा स्वागत आपका बहुत हाँ मैं उस न चारी की मेरे दीन सवाल है आपसे हम एक तो जो गौन मौरिंगा है तो यह सफेद वाला जो आप देते हैं तो हमने पेड़ से निकाला है वो तो खुड़ा ब्राउन का ररगा होता है और जो काला गों तो यह पूंच पेड़गा होता है ठीक है और एक मेरे दामाद के दोस्त है उनकी उमर होगी कोई 55-56 साल और उनके पैर में गैंगरीन हो गया है उनके पैर का काटने की नहीं बताईगी तो उनके लिए को इलाज हो तो बताईए अपनी इसनी ठीक है जो देखिए जो गौन मौरिंगा है यह जब फर्टिलाइजर में पैदा होता है तो ऐसा होता है जैसा आपको मिलता है पेड़ से और वो प्रोसिस प्रोसिस नहीं हुआ होता तो उसको लोग इस्तेमाल करते यह जो गौन मौरिंगा है इसको जब हम तीन साल तक किसी खेत में फर्टिलाइजर नहीं डालते और गोबर की खाद और और्गैनिक खाद जो डालते जिसे और्गैनिक कहते है तो वो ऐसा होता है जैसा मैं बताता हूँ और जो आप बता रही है वो फर्टिलाइजर वाला है जो प्रोसेस भी नहीं हुआ होता हम जो देते हैं वो एक प्रोसेस वाला होता है और उसी को असली माना जाता है, असली इसको भी माना जाता है, लेकिन ये किसी काम का नहीं है, सिवाए इसके कि आपको विटामिन C वगरा दे दे और दूसरा सवाल आपका कि गौन सियाह कौन से पेर से आता है ये आबनूस का पेर होता है इस पेर से कभी किस जमाने में जब मैटल नहीं था मैटल की बासरी बगएरा मैटल का प्रियोग शुरू नहीं हुआ था उन जमाने में इसकी लकडी से बासरी बनती थी ये बिलको काला होता है काली बासरी होती थी और अब मैटल वगएरा चल पड़े हैं लेकिन अभी भी किसी किसी के पास वो बासरी मौजूद रहती एक बिलकुल काले रंग का पेर जिससे काला गौन निकलता है उसे ही गौनसिया कहते है और एक कोशिश कर सकते हैं वादा कुछ नहीं उनको डॉक्टरों की दवाओं के साथ आप अलसी को हलका सा भून लें और एक चम्मच अलसी खिलाएं मरीज को और एक चुटकी नमक जैतूल एक चुटकी खाने का सोड़ा दो गिलास पारी में मिलाकर एक चम्मच अलसी दें एक टाइम दिन में या दो टाइम लगा तार दें कुछ फाइदा हो तो हमसे आप बात करते रहें पर नहां आप डाक्टरों की बात मान सकते हैं जम्मू से हैं अनीता कुछ जी स्वागत है आपका अलो मैं नमस्कार जी नमस्कार सर मैड़ में हम हकीम सुलिमान जी का प्रोड़ा देखते हैं हम नमबर की जिनको मैं मिला रहा था मिलनी रहा था आप सिक आपके सामने हाजीर हूं बताए यह क्या सवाल है इस सर्व हमने म पारे में अगर आपको कोई सवाल करना है तो हम आपके सामने हाजीर हैं कोई भी सवाल कर सकते हैं ऑडर के लिए हल्प नाइन नमबर लीजे उन पर बात करें आपकी मदद की जाएगी अगले कॉलर है हमारे साथ स्वागत है आपका हालो जी असलाम अलेकुम वालेकुम सलाम आपका नाम क्या है जी मेरा नाम अफ्रोजर जी आपका सवाल जी मेरा सवाल बहुत तसली की साथ हकीम दी और आप भी बहुत इस मिनाम की साथ सुनियों मुझे बहुत परेसानी हो रही हम बताएए बीज मों काटना मुझे दिकत कि मेरे गेस बनो महजदो. और मैंने अंडर पौछी मि टारा गी और अट्रास, एडरास, टेर लिया बुरूल गटी वह ओफैर आगी तो जी आप गेस बनो नहीं बाहरा, नहीं तछए रहों ज़ा रहों गए. आप कहा रही थी न काटियो मत हम लोग ने काट तक ते फोन एक काटने वाल दूसरा डिपार्टमेंट है हमार पास तो आगया तो हमें होता है कि अच्छे से बात करें नहीं तो हमें निकालने प्रोगाम से तो काटने वाला कोई और है अच्छा देखिए ये बहुत अच्छा किया अफरोज आपने के अल्टा साउंड करा लिया ताके हमें भी इत्मिनान हो गया कि जाहिरी तोर पर कुछ भी नहीं है इसे रोग होने से हम इस तरह की बीमारियों में ग्रस्त हो जाते हैं एक बड़ा अच्छा नस्खा है आप तो ग्रहनी हैं और च्छे चीजें आपको किचन में मौजूद हैं और च्छे चीजें कौन सी लिख लो जी अगर पैन्वेर लेके बैठे हो तो लिख सकते हो और यह सौफ सौट जीरा सौफ सौट जीरा अजवाइन धनिया में थी च्छे चीजें आपके किचन में याद रखो सौफ सौट जीरा अजवाइन धनिया में थी च्छे चीजें दो बार मैंने बोल दी और एक बार बोल देता हूँ आपकी भाशा से मुझे लग रहा किया पता नहीं लिख पाओगे या नहीं सौफ सौट जीरा अजवाइन धनिया में थी सौ सौ गिराम खरीद कर पाउडर बना लो और जी पाउडर बना के एक दब्बे में करके रखो एक आता है नमक जैतून नमक जैतून याद रखो जी के एक नमक विशेश है जो स्वाद में नमकीन नहीं होता ये अलग से सौ गिराम खरीद लो एक चुटकी नमक जैतून दो गिलास पानी में डालो दो गिलास पानी में एक पनी मिक्स हो जाता है असानी से नमकीन भी नहीं होता है हलका सा कड़वा या खारा सा होता ये जो छे चीज़ों का पाउडर बनाया है ये एक दो बार आपको फाइदा होना मुम्किन है बिलकुल हकीम साब सवाल यहां पे मैं जरूर करना चाहूंगी इन्होंने कहा कि इनको गैस पास नहीं होती है जिन लोगों को इस तरीकी की प्राबलम होती है तो क्या ये भी एक संकेत है कि आपको कोई बहुत बड़ा रोग होने इसको लेने सबसे पहले तो आपको गैसी पास होने लगती है आदा एक गंटे में आपको अच्छे से गैस पास होगी जो लेटीन है वो आगे सरकना शुरू हो जाती है और वरम हो तो वो दूर होने लगता है कहीं भी सैलिंग हो जाती है ना वरम और लीवर को मजबूर करत यह नुसका और आतों में बल देते हैं कि वह ज्लदी से guess pass करके इसको रही हो जानी चाहिए यह infection भी दूर करता है वर्म भी दूर करता है लीवर को भी खार लगता है इसकिन का भी खायर लगता है, सेहत का भी खायर लगता है, आप इसे इस्तमाल करें, आप इसे फाइदा उठा सकते हैं. तो इसके बाड़ी में स्ट्रेच मार्क पर रहे हैं, तो इसका कोई राइद है? ठीके माम. अचार ये बताईएए ये जो पैर टाइट हो जाते हैं, पहले भी होते थे याभी हो रहे हैं, आपके? आप हैं लाइन पर क्या? मैं आप बात कीजिए बीना जी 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 मैं ये बताएए कि आपके पैर पहले भी टाइट रहते थे या अभी हुए हैं अचर दर्द की दवा आप खाते थे वो छोड़ी है आप न भी खाते हैं अभी कितनी बार खाते हैं पहले की तरह या कम होगी कुछ नहीं दर्द की दवा इंग्लिश दवा जो खाते थे दर्द की दवा नहीं लेते कोई ठीक है अच्छा काम करना शूरू कर दिया है माना के एक महीना हो गया लेकिन अभी दो महीने की दवा और है आपके पास वज़न न उठाएं मेहनत न करें वेस्टन टॉालेट कुर्सी वाला शोचाले इस्तिमाल करें और आप ये इस्तिमाल करते हुए आप लगातार भगवान से मदद मागें वज़न बिल्कुल न उठाएं जाड़ू पहुचा भी न करें वेस्टन टॉालेट कुर्सी वाला शोचाले इस्तिमाल करें अभी बहुत गुन जाशे आपके अच्छा होने में और वज़न ज्यादा है तो उसको भी कम कर लें कि इनको वो निशानात आगे हैं उनके लिए कि आप अलसी और वे व इसको हलका सा भून कर लसी को ऑफ चम्मच अलसी और एक चुटकी नमक जेतुन के पानी के साथ रोझाणा एक बार लिया करें उनको फार्दा होना मुम्किन है थायराइड अगर थायराइड बिये तो एक चम्मच धनिया आद़ चम्मच अलसी और ए आतार दिन में दो बार सुबह निहार मूँ और रात को सोते वक्त दें तो उनके भी दोनों रोगों में फाइदा होना मुम्किन है लेकिन जल्दी बत करना साथ-ाथ महीने भी लग सकते हैं